नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel science by Amit पे। साथियों, अपन लोग यहाँ पे अपने इस प्लेटफॉर्म पे साइंस के बारे में पढ़ रहे हैं। आपको पता भी है कि अपनी जो कक्षाएं हैं वो आप सभी के लिए आने वाली जो वैकेंसी है, जैसे reet है, एलडीसी है, उसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि अपनी जो क्लासें हैं वो ncert और rbse बेस्ड चल रही हैं। अपने दो टॉपिक कंप्लीट हो चुके हैं, उससे पहले की जो कक्षाएं हैं उसके अंदर हमने छोटे-छोटे यानी कि साइंस के बारे में थोड़ा परिचय किया था कि भी साइंस के अंदर ऐसे ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ऐसे पूछे जाते हैं। उसके बाद आप सभी के कहने पर ही अपन लोगों ने टॉपिक वाइज यानी अपना जो सिलेबस है वो स्टार्ट किया था और दो टॉपिक अपने हो चुके हैं। अब अपना तीसरा टॉपिक चल रहा है। तीसरा टॉपिक अपना कार्बन का है। लास्ट क्लास के अंदर हमने कार्बन का जो यौगिक रूप था उसको मतलब ऐसा मान के चलिए कि आधा पढ़ लिया है और थोड़ा कुछ उसमें बाकी है। तो आज अपन लोग जस्ट उससे आगे से स्टार्ट करेंगे। लास्ट हमने एलपीजी, सीएनजी और वो जो चैप्टर था अपना वो अपना कंप्लीट हो चुका था। सीएफसी के बारे में पढ़ा था, सीएफसी के कुछ प्रकार देखे थे, फ्रेऑन ग्यारह बारह, एक सौ बारह, एक सौ तेरह, एक सौ चौदह, वो सारी चीजें हमने कंप्लीट हो चुकी हैं। और उसके बाद आज जो है वो हम लोग उससे थोड़ा आगे पढ़ेंगे। ठीक है प्यारे साथियों, तो आइए ज्यादा बातों में समय न गवाते हुए आज अपन लोग जो पढ़ेंगे वो हम पढ़ेंगे बेसिकली हाइड्रोकार्बन के बारे में। ठीक है, अब देखो साथियों, हाइड्रोकार्बन पढ़ने से पहले यानी कि ये अपना आज का मेन टॉपिक रहेगा अपना हाइड्रोकार्बन का। ठीक है, हाइड्रोकार्बन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक दो बातें बता देता हूं कि क्या होता है कि जो भी पदार्थ है, जो भी यौगिक है, जो भी हम लेते हैं, जैसे मान लो आपके पास सी एच फोर है, उदाहरण लेके समझते हैं, ज्यादा बढ़िया समझ में आएगा। तो अपन लोग क्या करते हैं, जब हम लोगों ने इसको बोलना स्टार्ट किया, भाई हमारे घरों में बच्चे होते हैं उनके भी पर्टिकुलर एक नाम तो होते हैं ना, भाई कालियो धोलियो पीलियो जो भी है, लेकिन नाम तो हो वही मांगा। वैसे ही यहाँ पे है कि भाई ये सी एच फोर है तो इसको सी एच फोर ही बोलेंगे क्या, इसको कुछ और नहीं बोल सकते क्या? जैसे सी ओ टू को है तो हम कार्बन डाइऑक्साइड बोलते हैं, पर्टिकुलर एक उसका नाम है। जैसे जितने भी तत्व हैं, जैसे एच लिखा है तो आप उसे एच समझते हैं कि ये एच लिखा है, लेकिन मैंने यदि एच लिखा है तो आपके माइंड में जो चल रहा है वो चल रहा है कि ये सर हाइड्रोजन है। मैंने यदि यहाँ पे एल आई लिखा है तो आप इसे एल आई नहीं पढ़ के पढ़ करके आप उसे लिथियम पढ़ेंगे। मेरे को कई बार हंसी आती है क्या, एक बार जब अपने पीछे जो वीडियो का एग्जाम हुआ था उसके अंदर, अब वो हंसी मान लो या कुछ भी मान लो, लेकिन वीडियो वाले एग्जाम के अंदर लिमिट के कुछ क्वेश्चन दे रखे थे। जैसे अपन लोग साइंस में पढ़ते हैं, सॉरी मैथ में पढ़ते हैं ना, limit, limit x tends to zero, ठीक है, वो जो मैटर था। अब कुछ लोगों को नहीं पता होता, अभी वीडियो मेंस का एग्जाम है उसमें आर्ट के बच्चे बैठेंगे, उसमें कॉमर्स वाले बैठ जाते हैं। तो क्या होता है कि साइंस वाले जो थे जिनके पास मैथ रही हुई थी वो तो उसको इसको ऐसे पढ़ेंगे ना कि limit x tends to zero. अब जिसने कभी लिमिट का मुंह नहीं देखा वो तो इसको ऐसे पढ़ेगा ना एल I am x तीर का निशान आगे जीरो, तो पता नहीं होता ना कि हमें क्या है। तो ये इसलिए है बारह के पूछ रहे थे कि यार वो एल I am वाला क्या आया था, तो वो एल I am नहीं है, वो limit x tends to zero था। अब उनको नहीं पता। वैसा यहाँ पे हुआ कि भाई ये है तो इसका नाम क्या है, अपन लोग नाम जानने का प्रयास करते हैं। अब नाम जानने का प्रयास करते हैं तो लोगों ने फिर घर वाले नाम निकालने शुरू कर दिए कि भाई एन कालियो कह दो, एन धोलियो कह दो, एन पीलियो कह दो। यानी कि मान लो ये सी एच फोर है, अब अपने इंडिया में तो इसको ऐसे बोलते ना कि इसका नाम तो कोई पेड़ चीनी रख लो, ठीक है, कालती माटी रख लो, तो अपने यहाँ पे नहीं था। हम लोग इसको ऐसे बुलाने लगे कि इसको ये बोल दो, इसको ये बोल दो, लेकिन फिर गड़बड़ होने लग गई। हम लोग जब इधर अमेरिका की तरफ गए तो बोले कि ये क्या है, तो हमने बोला यार ये तो अपना वही है भाई, चीनी का फॉर्मूला होता है ना, ठीक है। अब चीनी बोलेंगे हम तो अभी चीनी है ये तो, लेकिन उन्होंने कहा नहीं यार ये चीनी क्या है होता है, चीनी का हमें पता ही नहीं है। तो दिक्कतें आने लगी, दिक्कतें आने लगी तो फिर क्या हुआ, उन्होंने सोचा कि एक संस्था बनाते हैं, और वो संस्था बनाई गई आई यू पी ए सी, इस नाम से एक संस्था बनी। कई बार डायरेक्ट यहां से इसका पूरा नाम पूछ लिया जाता है कि आई यू पी ए सी का पूरा नाम बताइए, तो आप पहले तो ये बताएंगे कि यह नामकरण की एक पद्धति है। सबसे पहले आप इसके बारे में जो चीज बताएंगे तो आप ये बताएंगे कि ये नामकरण की पद्धति है, ठीक है। हम इससे यौगिकों का नामकरण करते हैं, नामकरण की पद्धति है। दो प्रकार की पद्धतियां होती हैं, एक तो रूढ़ पद्धति जो अपने यहां पे चलती है, इसी को बोल देते हैं व्युत्पन्न पद्धति। लेकिन यहां से क्वेश्चन आने कम चांस रहते हैं, यहां से मोस्टली क्वेश्चन आ जाते हैं। फुल फॉर्म में यदि पूछ ले आपको तो आप इसका पूरा नाम हिंदी में भी याद रखेंगे और इंग्लिश में भी याद रखेंगे, दोनों टर्म याद रखेंगे। कई बार क्या होता है कि स्पेलिंग आगे पीछे करके थोड़ा घुमा के पूछ लेता है तो अपना माइंड घूम जाता है। तो आई का मतलब होता है इंटरनेशनल। इंटरनेशनल क्यों? क्योंकि हम लोग इंटरनेशनल लेवल की बात करते हैं, ठीक है, क्योंकि अंतरराष्ट्रीय, इंटरनेशनल का मतलब होता है अंतरराष्ट्रीय, आप सभी को पता भी है। क्योंकि देखो क्या है कि जैसे सी एच फोर लिखा है, वही उदाहरण ले लो अपने, अलग क्यों लें, बाकी आगे ले लेंगे। तो इसको जो हम यहां बोलेंगे वही नाम उसका अमेरिका, पाकिस्तान, जापान, फ्रेंच, कहीं पे भी जाओ तो उसको एक पर्टिकुलर नाम इसका यही होना चाहिए। वहां के वैज्ञानिक बोले तो भी यही नाम बोले, यहां के वैज्ञानिक बोले तो भी यही नाम बोले, विद्यार्थी बोले तो भी वही नाम बोले, वही नाम उसका टीचर बोले तो वही आपको गांव की गली में घूमता हुआ कोई बंदा हो वो भी उसका वही नाम बोले। तो इसके लिए यानी इंटरनेशनल अंतरराष्ट्रीय लेवल की बातें हो रही हैं यहाँ पे। यू का मतलब होता है यूनियन, ठीक है, ऑफ प्योर and applied, और सी का मतलब होता है केमिस्ट्री, जो हम यहां पे पढ़ रहे हैं। International union of pure, international union U का यू हो गया, ऑफ एक इसको जोड़ने के लिए है, प्योर पी का मतलब हो गया प्योर, ए का मतलब हो गया अप्लाइड और सी का मतलब हो गया केमिस्ट्री। हिंदी में इसका नाम यदि आप देखेंगे तो आप क्या देखेंगे, हिंदी में मैं इसका नाम लिख देता हूं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, मैं आगे वाले पे लिख देता हूं, ठीक है ना। अब यहां पे आ नहीं रहा है, हिंदी में नाम लिख देता हूं आपका यूपीएससी का, दो तीन बार बोलोगे याद हो जाएगा। इंटरनेशनल का मतलब होता है अंतरराष्ट्रीय, विशुद्ध, शुद्ध का मतलब प्योर, अनुप्रयुक्त, बीच में आप जोड़ देना एवं, एंड लगाया था ना बीच में हमने, अंतरराष्ट्रीय विशुद्ध एवं अनुप्रयुक्त रसायन और संघ। समझ गए होंगे आप, मैं आपको स्पेलिंग बता देता हूं किसका क्या अर्थ है। इंटरनेशनल का मतलब होता है अंतरराष्ट्रीय, यूनियन यानी कि संघ बनाना, ऑफ एक इसको जोड़ने के लिए है, प्योर का मतलब होता है प्योर शुद्ध, उसको ज्यादा हिंदी में बोल देंगे तो विशुद्ध हो जाएगा, आप शुद्ध भी बोल सकते हो। एंड का मतलब एवं या और अथवा, अप्लाइड, अप्लाइड का मतलब होता है अनुप्रयुक्त, उसके ऊपर अप्लाई करना किसी चीज को। केमिस्ट्री अपनी रसायन जो चल रही है यहाँ पे, तो अंतरराष्ट्रीय विशुद्ध एवं अनुप्रयुक्त रसायन संघ जो है आईयूपीएसी का पूरा नाम है, या फिर आप अंग्रेजी में बोलेंगे तो आप क्या बोलेंगे, international union and pure applied chemistry, international union of pure and applied chemistry, ऐसा कुछ बोलेंगे, ठीक है ना। तो आप इसका पूरा नाम याद रखेंगे कि इसका पूरा नाम हिंदी में भी याद रखेंगे, आप इसका नाम अंग्रेजी में भी याद रखेंगे, क्योंकि एग्जामिनर कई बार इसका नाम ऐसे पूछ लेता है, क्या कर देगा, घुमा देगा थोड़ा सा, कईयों में एंड नहीं देगा, कईयों में यूनियन की जगह आगे पीछे कर देगा, ऑफ नहीं देगा, प्योर नहीं देगा। तो क्या होता है कि हम कई बार कंफ्यूज हो, कंफ्यूज हो जाते हैं। इंटरनेशनल की जगह नेशनल दे देगा या फिर इंटर स्टेट दे देगा, कुछ मतलब अलग नाम थोड़ा चेंज करके ऑप्शन घुमा देगा, तो आपको लगेगा कि यार ऐसा कुछ हमने देखा तो था, तो आप इसको देख लेना। मान लो रट लियो इन, ठीक है ना, यहाँ याद नहीं हुआ तो रट लियो एकदम, क्योंकि कई बार क्या है कई चीज आपको रटनी पड़ेगी। अब इन के समझोगा बताओ, एन तो आईयूपीएसी पूरा नाम तो आपको रटना ही पड़ेगा, ठीक है ना। रगड़ के मेल दी कि दो चार पढ़ोगा नहीं इतनो याद हो जाओ। चलो आगे जाना।
तो आईयूपीएसी का पूरा नाम जो है वो अपना हो चुका है। अब देखो इससे आगे थोड़ा सा चलते हैं, हम मेन मुद्दे पे आते हैं। मेन मुद्दा अपना क्या है कि मेन मुद्दा ये है कि अपने को नामकरण सीखना है, और नामकरण सीखना है उससे पहले अपन लोग हाइड्रोकार्बन को डिवाइड करते हैं। मैंने एक चीज आपके सामने आते लिखी थी कि आज हम लोग हाइड्रोकार्बन के बारे में पढ़ेंगे, तो आपके मन में ये चलना चाहिए, आपके दिमाग में ये आना चाहिए कि हाइड्रोकार्बन जो है ना, इसका अर्थ क्या होता है। तो यदि आप साइंस के, यदि आप विज्ञान के होनहार छात्र हैं, यदि आप जिज्ञासु प्रवृत्ति के छात्र हैं, तो आपके मन में एक चीज तो आ गई होगी। अब तक हमने इतनी क्लासें ली हैं, इतना तो आप समझ गए होंगे। नाम लिखते ही आप उसका संधि विच्छेद तो कम से कम कर ही सकते हैं, आपको हिंदी भी आती है। हाइड्रो यानी कि हाइड्रोजन, कार्बन यानी कि कार्बन। इसका मतलब यह है कि कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर के कुछ ना कुछ कार्बन और हाइड्रोजन का चक्कर है। साहब ये हाइड्रोजन और कार्बन मिलकर के है ना, मतलब पूरी दुनिया को एकदम बंधु बना रहे हैं, मान के चलो इनकी मतलब अलग ही है कोई, ठीक है ना। तो हाइड्रोजन और कार्बन जो है वो मिलकर के क्या कर रहे हैं, कुछ ना कुछ काम कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं देखो, हाइड्रोकार्बन जो है वो दो प्रकार से डिवाइड कर देते हैं। क्या डिवाइड कर देते हैं, इनका कुछ चक्कर है, तो मतलब ये चक्रीय होते हैं, ठीक है, और कुछ एक जो होते हैं वो होते हैं अचक्रीय। अब हमने सबसे पहले क्या किया था कि हाइड्रोजन का और कार्बन का कोई ना कोई क्या चल रहा है, चक्कर चल रहा है। तो भैया चक्कर चल रहा है, लेकिन कुछ लोग बोले नहीं नहीं नहीं, इनका कोई चक्कर बेचारों का नहीं चल रहा है। तो हमने कहा चलो कोई बात नहीं, जो बत-, लोग बता रहे हैं कि इनका चक्कर चल रहा है उनको तो हम इस साइड में रख लेंगे, जो लोग ये बता रहे हैं कि इनका कोई चक्कर नहीं चल रहा है उनको हम इस साइड में रख लेंगे। अब सबसे पहले तो हम ये कहा कि यार ये तो कह ही रहे हैं कि इनका कोई चक्कर चल रहा है, पहले तो उन लोगों के पास जाते हैं जो ये कह रहे हैं कि इनका कोई चक्कर नहीं चल रहा है। हम गए इसके पास, इसको जाकर के हमने कहा कि हाँ भाई आप ये किस आधार पे कह रहे हो कि इनका कोई चक्कर नहीं चल रहा है। बोलो साहब ये जो है ना, ये आप हाइड्रोजन और कार्बन लिए हुए घूम रहे हो, ये दो प्रकार से होते हैं। मैंने कहा यार चलो ठीक बात है, दो प्रकार आप फिर बताओ कौन कौन से होते हैं। तो इसने कहा साहब एक तो होते हैं संतृप्त, अच्छा एक होते हैं असंतृप्त। मैंने कहा ठीक बात। फिर मैंने, मेरी जिज्ञासाएं थोड़ी और बढ़ी, मैंने पूछा यार ये संतृप्त असंतृप्त क्या होते हैं? फिर उसने मेरे को बताया कि संतृप्त वो होते हैं जैसे मतलब अपने दैनिक जीवन में हम ये कहें कि एक आदमी खाना खा के पूरी तरह से संतुष्ट है, आप उसके सामने अब चाहे काजू कतली रखो, चाहे आप उसके सामने जूस रखो, वो कुछ खाए नहीं कुछ पिए नहीं। मैंने फिर, मैं मारवाड़ी आदमी, मैंने उसको बोला मतलब दापेड़ो एकदम।
मैंने हाँ हाँ एकदम ठीक बात। तो कहने का मतलब है एकदम जो धाप जाए, एकदम जो धापेड़ो आदमी है वो तो क्या होगो, संतृप्त होगो। वो होगो एकदम भूखो, जकन चाहे कदी की खुआ दो भाई, अपने पास होते हैं ना एक आधे दोस्त तो ऐसे होते ही हैं, उसको कहीं कुछ भी खुआओ कुछ भी खिलाओ वो हमेशा तैयार, बोले ये खाएगा, बोले हाँ बिल्कुल खाएंगे। मूंगफली खाऊंगा, बोले हाँ खा लेंगे। मूंगफली में पानी पीऊंगा, बोले पी लेंगे। मूंगफली खा के आदमी बोले कतली खाऊं, खा लेंगे। मिर्च रोटी खाऊं, खा लेंगे। प्याज भी खाऊं, कई आदमी सीरियस है प्याज भी खा जाए। तो कहने की बात है मतलब बन खानो मतलब है खाली खाली, तो वो होते हैं असंतृप्त। अब अपने इस पे आओ, संतृप्त का मतलब वो है कि एक लिमिट के बाद, एक फिक्स लिमिट हो जाने के बाद उसके अंदर कोई भी पदार्थ न तो नया निकले न नया पदार्थ उसके अंदर ऐड हो। मैं थोड़ा और आपको एक उदाहरण लेके समझाने का प्रयास करता हूं, आपको अच्छा समझ में आएगा। मान लो ये पानी है, ये एक पात्र है, इसके अंदर पानी डाल रखा है आपने, ठीक है। आपको बोला गया कि आप एक काम करो, आप बना लो नींबू पानी, ठीक है। आपने बोला ठीक है बनाते हैं। आपने फिक्स पानी ले लिया कि भाई चलो अपन लोग क्या करते हैं, दो सौ ग्राम, दो सौ ग्राम के आसपास आपने क्या ले लिया, पानी ले लिया, ठीक है। फिर आपने सोचा कि यार चलो इसके अंदर अपन लोग क्या करते हैं कि 100 ग्राम के आसपास चीनी डाल लेते हैं। तो आपने इसमें 100 ग्राम चीनी डाल दी, 100 ग्राम चीनी डाल दी, घोल ली, पूरी तरह से घुल गई। अब इस पानी की एक फिक्स लिमिट थी कि इसके अंदर 100 ग्राम के बाद इसके अंदर चीनी और नहीं घुलेगी। अगर आपने इसके अंदर 50 ग्राम और डाल दी कि यार चलो थोड़ा फीका रह गया, 50 और डाल देते हैं, वो यदि नहीं घुलती है, आप बोलो यार घुल नहीं रही है, चलो एक काम करते हैं इसको गर्म करते हैं, गर्म किया तो भी नहीं घुली, ठंडा किया तो भी नहीं घुली, मतलब ये कैसा अविलयन है, ये है आपका संतृप्त। इसकी काया एकदम धाप चुकी है, वो एकदम धापेड़ पेट भर गयो, इंग मतलब वो क्या है, संतृप्त है। यदि ये चीनी इसमें घुल जाती, भाई थोड़ी सी अवस्था चेंज करता है कि यार चलो इसको थोड़ा गर्म करते हैं, गर्म करते ही यदि इसमें घुल जाती तो वो क्या हो जाता, असंतृप्त हो जाता। आप देखते हैं ना पेट्रोलियम पदार्थ थोड़ा गर्म करते हैं सीएनजी निकलती है, फिर थोड़ा गर्म करते हैं एलपीजी निकलती है, थोड़ा सा और गर्म करते हैं पेट्रोल निकलता है, थोड़ा सा और गर्म डीजल, थोड़ा सा और गर्म नेफ्था, थोड़ा सा और गर्म केरोसिन, थोड़ा और गर्म कोलतार, थोड़ा और गर्म मोम, थोड़ा और गर्म बिटुमेन। कहने का मतलब यह है कि अगर आप गर्म करते जाते हो, आप अवस्थाएं चेंज करते जाते हो और उसके साथ साथ आपको एक नया पदार्थ मिलता जाता है, इसका मतलब वो पदार्थ आपका असंतृप्त है। संतृप्त और असंतृप्त समझ में आ गई। संतृप्त का मतलब अपने साधारण लैंग्वेज में याद रख लो, संतृप्त का मतलब होता है एकदम पेट भरा हुआ, धापेड़ो, और असंतृप्त का मतलब होता है भूखो, एकदम भूखड़, जगन आप कहीं खुआ दो थोड़ो सो पसवाड़ो फेरे और दो कतली और खा ले, कहने का मतलब वो एकदम भूखा है। और ये क्या है, एकदम काया तृप्त है, संत आदमी है, मेरी तरह बहुत अच्छा आदमी है, ठीक है ना। और ये मतलब इसकी तो क्या ही कहें।
चलो अब अपने मेन मुद्दे पे आते हैं, वापस आओ। अच्छा मिट गया क्या? कोई बात नहीं, फिर से लिख देंगे, उधर चलेंगे तब लिख देंगे। आओ एक बार अपने इधर आओ। फिर हमने बोला कि यार चलो एक काम करो, आप संतृप्त आपने बता तो दिया लेकिन इसका एक उदाहरण भी दे दो। तो बोले उदाहरण की बात करते हो, हम आपको पूरी श्रेणी देते हैं। वो श्रेणी कौन सी दोगे? बोले आपको एल्केन श्रेणी पूरी देते हैं, आप उसके किसी भी यौगिक के पास जाओ आपको वो सारे के सारे संतृप्त में मिलेंगे। मैंने कहा यार बढ़िया बात है, इसका मतलब आप सही बोल रहे थे। बोले हाँ। फिर हम गए इसके पास, बोले इसमें, बोले ये तो भूखे नंगों का घर है। बोले भूखों का घर है? बोले हाँ। तो मैंने कहा इसमें, बोले इसमें एक नहीं इसमें दो। भाई संत महात्मा लोग मेरे जैसे अच्छे लोग कितने हैं, थोड़े से ही तो रहे, तो वो तो एल्केन में आ गए बेचारे। अब इसके अंदर तो वो आएंगे ना अलग कैटेगरी वाले। तो देखो इसके अंदर इन्होंने दो श्रेणियां दी, एल्कीन श्रेणी दे दी और बोले इसके अंदर एक एल्काइन श्रेणी दे दी। तो ठीक बात, ये लोग इसका मतलब ज्यादा है, मेरे जैसे अच्छे लोग कम ही बचे हैं, ठीक है कोई बात नहीं। इसके अंदर इसने कितनी श्रेणी दे दी? दो। अब ये क्या होती हैं क्या नहीं होती हैं इसके बारे में आगे अपन लोग पढ़ेंगे। फिर चलते हैं, चलो भाई इसका डिपार्टमेंट, बोले हाँ अपना डिपार्टमेंट पूरा हो गया, अब आप उधर जा सकते हो। हम उधर गए, बोले हाँ भैया हम इधर से सुन के आए, इनका कोई चक्कर नहीं बेचारों का, आप चक्कर चक्कर बता रहे हो। बोले हाँ तो गलत थोड़ी कहा था, चक्कर तो है ही है। मैंने कहा कैसे? बोले चक्कर एक नहीं चक्कर दो हैं। यार ये भली बात, बेचारे हाइड्रोकार्बन को बदनाम करके रखा है, इसके दो चक्कर बता रहे हैं लोग। मैंने कहा बताओ कौन कौन से? बोले एक इसका विषम चक्कर है। अच्छा एक बोले विषम है तो फिर क्या बचा? सम, एक इसका सम चक्कर है। ठीक बात, भली बात। मैंने कहा चलो फिर उदाहरण तो दो भी, क्या होगा? तो बोले जब आप एक एग्जाम्पल देखते हो ना पिरीडीन, एक आप देखते हो फ्यूरेन, मैंने कहा हाँ वो इसमें आते हैं। बोले हाँ वो इसमें आते हैं, पिरीडीन फ्यूरेन वो सारे विषम चक्कर में आते हैं। मैंने कहा अच्छा ये बात है। सम में? बोले सम ऐसे नहीं है साहब, सम भी दो पार्टों में डिवाइड है। मैंने कहा ठीक है, सम कैसे दो पार्टों में डिवाइड है भैया? तो बोला कि एक तो सम जो होती है वो आपकी होती है एरोमेटिक, अच्छा, और दूसरी, बोल दूसरी होती है एलिफेटिक।
एलिफेटिक लिख लेना आप साइड में ना, एलिफेटिक, ठीक है। मैंने कहा समचक्रीय दो प्रकार की, एक एरोमेटिक एक एलिफेटिक। मैंने कहा उदाहरण भाई सबके दे तैयार हो इनके, बोले इनके दे देंगे, क्या बात करते हो। इनके जब उसने मेरे को उदाहरण दिए तो इसका एक उदाहरण दिया मेरे को उसने बेंजीन। अच्छा बेंजीन इसमें आता है, बोले बेंजीन ही नहीं टोलुइन भी इसमें आता है। अच्छा वो भी इसमें आता है, बोले हाँ। कहा ठीक बात है, टोलुइन बेंजीन की तो चलो बन गई। एलिफेटिक है उसकी बताओ, तो नीचे जगह नहीं है, मैं ऊपर बता देता हूं आपको, इसके नीचे लिख लेना आप। इसमें उसने मेरे को बताया कि आप जब ये लिखते हो ना साइक्लो, इसका मतलब उसमें साइकिल तो बन रही है, मतलब चक्कर तो है। चक्कर कैसा है, तो साइक्लोप्रोपेन लिख दिया जैसे मैंने, तो बोले हाँ आगे जो भी लोग लगा लिख दो आप, इस श्रेणी वाले कोई भी नाम रख दो, वो आपके क्या बन जाएंगे, एलिफेटिक बन जाएंगे। इनका ठीक बात है। इसी, इसी के साथ जो कार्बन का जो चक्कर है, किसके साथ, हाइड्रोजन के साथ, वो हमने पूरी तरह उसका निचोड़ निकाल लिया। वापस देखो एक बार फिर से, मैं आपको एक बार फिर से पूरा का पूरा कवर करवा देता हूं, फिर आप, पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, तब तक मैं आपको ये समझा देता हूं। देखो हाइड्रोकार्बन था, यानी कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर बने यौगिक जो होते हैं वो हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं। फिर उसको दो पार्टों में हमने डिवाइड किया है, एक तो चक्रीय हाइड्रोकार्बन, एक अचक्रीय, यानी कि अचक्रीय और एक चक्रीय। अचक्रीय को फिर दो पार्टों में, संतृप्त और असंतृप्त। संतृप्त का मतलब मैंने आपको समझा दिया है, वे पदार्थ जो अन्य किसी पदार्थ में नहीं घुलते हैं, यानी कि एक उसकी यदि हम अवस्था भी चेंज कर दें तो आगे अपने को कोई एक दूसरा पदार्थ प्राप्त नहीं होगा। आपको परिभाषा के अंदर नहीं उलझना है, आपसे डायरेक्ट इतना ही पूछेगा कि संतृप्त के अंदर कौन सी श्रेणी आती है तो आप एल्केन का नाम ले लेंगे। आपसे पूछेगा कि असंतृप्त के अंदर कौन सी श्रेणी आती है तो आप एल्कीन और एल्काइन का नाम ले लेंगे। अब ये क्या होती है ये मैं आपको आगे पढ़ाऊंगा अभी, ठीक है ना। फिर हमने पूछा कि चक्रीय के अंदर बताओ तो विषम चक्रीय है और समचक्रीय रूप से उसको डिवाइड करते हैं। समचक्रीय जो होते हैं उसको फिर दो पार्टों में, यानी एरोमेटिक और एलिफेटिक में डिवाइड, एलिफेटिक में डिवाइड करते हैं। विषम चक्रीय के अंदर हमने दो उदाहरण आपको बताए हैं, यानी कि जैसे पिरिडीन होता है, फ्यूरेन होता है, आप डायरेक्ट ये उदाहरण याद रखें। एरोमेटिक के अंदर दो उदाहरण बताए आपको, बेंजीन बताया है, टोलुइन बताया है, दोनों याद रखें। एलिफेटिक के अंदर जैसे साइक्लोप्रोपेन है, साइक्लोब्यूटेन है, साइक्लोहेक्सेन है, तो वो आगे ऐसे चलते जाएंगे। अब मैं आपको बता देता हूं कि क्वेश्चन कहां से आएगा। क्वेश्चन मेनली जो आपका क्वेश्चन इसमें से बनेगा वो आपका क्वेश्चन बनेगा यहां से।
ठीक है, यहां से कोई क्वेश्चन आपका बनेगा कि संतृप्त के अंदर कौन सी श्रेणी आती है, असंतृप्त के अंदर कौन सी श्रेणी आती है। इधर से यदि कोई क्वेश्चन बनेगा तो यही बनेगा कि पिरिडीन और फ्यूरेन किसके उदाहरण है, तो आप बता देंगे विषम चक्रीय हाइड्रोकार्बन के उदाहरण है। बेंजीन और टोलुइन किसके उदाहरण है, तो आप बताएंगे एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन के उदाहरण है। आपसे पूछे कि साइक्लोप्रोपेन किसका उदाहरण है, तो आपको बता देना है कि एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन का उदाहरण है। भली बात समझ में आ गई, ठीक है। तो मैं आगे चलूं, आप एक बार बता देंगे आपको समझ में आया है या नहीं आया है, ठीक है। स्क्रीनशॉट नहीं लिया है तो आप ले लेना, ओके। अब चलते हैं अपन लोग आगे। अब मैंने इधर जो तीन श्रेणियां लिखी थी उसके अंदर अभी अभी सबसे पहले जो अपने नाम लिखा था वो लिखा था एक एल्केन श्रेणी। एल्केन श्रेणी, एल्केन श्रेणी। एक चीज हम इसके बारे में जानते हैं, क्या जानते हैं? तो ये आप इसके बारे में ये जानते हैं कि ये जो है वो किस प्रकार की होती है, तो अभी अभी आपने बताया है संतृप्त होती है। किस प्रकार का हाइड्रोकार्बन है तो आप बताएंगे संतृप्त हाइड्रोकार्बन है। फिर मैंने सीएफसी जब पढ़ाया था तो मैंने उसके अंदर एक चीज काम में ली थी एल्केन श्रेणी। याद करो पीछे वाली क्लास, उसके अंदर मैंने आपको क्या बताया था, ये बताया था कि एल्केन जो होती है उसके अंदर हमेशा कौन सा बॉन्ड आएगा, सिंगल बॉन्ड आएगा। तो यदि मैं आपसे बंध पूछूं, यदि मैं आपसे बॉन्ड पूछूं, कौन सा बंध आएगा, एकल बंध आएगा, यानी कि बॉन्ड कैसा रहेगा, सिंगल बॉन्ड रहेगा। कैसा बॉन्ड रहेगा, सिंगल बॉन्ड इसमें रहेगा। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो इसमें क्वेश्चन बनता है वो ये बनता है कि इस श्रेणी का अन्य नाम क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और यहां से मेरे को लगता है कि आने के पूरे पूरे चांस हैं कि अगर कोई अच्छा क्वेश्चन इसमें से बनता है तो वो अन्य नाम का बनता है। इस श्रेणी का अन्य नाम होता है पैराफीन। पैराफिन मोम का एक प्रकार है जो कम चालक पदार्थ होते हैं उनके लिए लिखा जाता है, यानी कि जो कम एक्टिव पदार्थ होते हैं, जो जल्दी से क्रिया किसी के साथ नहीं करते हैं, उन पदार्थों के लिए, यानी कि धीरे धीरे क्रिया करने वाले पदार्थों के लिए हम ऐसा लिखते हैं। पैराफिन मोम का एक प्रकार है। आप इतना याद रखें कि एल्केन श्रेणी का अन्य नाम जो होता है वो क्या होता है, पैराफिन होता है। तीन श्रेणियां हैं, तीनों श्रेणियों के अपने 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 एक एक नाम है, तो वो जो है वो आप यहाँ पे याद रखें। लास्ट में मैं आपको इसका एक चार्ट बना के बता दूंगा एक जगह पे, ताकि आपको क्लियर हो जाएगा। एक बार आप इसको थोड़ा अलग अलग देखो ताकि आपकी याद हो जाए। फिर इस श्रेणी का एक सूत्र भी होता है, सूत्र क्या होता है, तो सूत्र के अकॉर्डिंग अपने सारे क्वेश्चन हो जाएंगे। तो जैसा कि आपको पता है कि एक तो इसमें क्या होता है, कार्बन होता है, एक इसमें क्या होता है, हाइड्रोजन होता है, कार्बन होता है, हाइड्रोजन होता है। अब इसके अंदर आगे हमको कुछ एक चीजें लगानी होती हैं, जैसे क्या लगाएंगे, सी एन लगा देंगे आप, एच यहाँ पे टू एन लगा देंगे, प्लस में आप क्या लगाएंगे, टू लगाएंगे। ये इस श्रेणी का एक सूत्र होता है। तो इस सूत्र के अकॉर्डिंग अपने क्या चलेंगे, आगे आगे पूरे पूरे नाम चलेंगे, इस सूत्र के अकॉर्डिंग चलेंगे। वो कैसे चलेंगे मैं आपको अभी बता देता हूं। इस श्रेणी का एक अनुलग्न भी होता है। क्या होता है, इस श्रेणी का एक अनुलग्न होता है। अनुलग्न क्या होता है, एल्केन। आप नाम बोलेंगे, आप बोल के देखिए एल्केन, लास्ट में किसकी ध्वनि आ रही है, एन की ध्वनि आ रही है। तो इस श्रेणी का एक अनुलग्न होता है एन। क्या होता है, इस श्रेणी का अनुलग्न एन होता है। तो ये थोड़ा सा आप याद रखेंगे, ठीक है ना। देखो अनुलग्न बता दिया, संतृप्त बंध अन्य नाम सूत्र हो गया और अनुलग्न आपका एन हो गया। जैसे अपने एन यू मान के चलो कि हिंदी के अंदर प्रत्यय जो होते हैं ना, वो शब्द के अंत में लग करके और उसका अर्थ चेंज कर देते हैं, उनका कोई स्वतंत्र अस्तित्व नहीं होता है। वैसा ही यहाँ पे है, ये शब्द के लास्ट में जुड़ेगा। पूर्व लगन होता तो वो उपसर्ग की भांति कार्य करता। थोड़ी अपनी हिंदी की संधि भी क्लियर हो जाएगी साथ साथ में, ठीक है ना। तो ये देखो यार कि कितने कितने सब्जेक्ट चल रहे हैं आपके साथ में, कभी हिंदी कभी क्या कभी क्या। अब देखो, अब जो यहाँ पे मैंने आप, आपने यदि गौर किया है तो मैंने यहाँ पे लिखा था, एक फॉर्मूला लिखा था C N H two N plus two. अब ये आपको ये सी समझ में आ गया, एच समझ में आ गया, आपको ये एन का शायद चक्कर थोड़ा समझ में नहीं आया होगा। मैं आपको बता देता हूं, एन होती है यहाँ पे, एन क्या होती है यहाँ पे, एन होती है आपकी कार्बन परमाणुओं की संख्या। क्या होती है एन? कार्बन परमाणुओं की संख्या होती है। अब कार्बन परमाणु की कितनी संख्या होती है उसके अकॉर्डिंग ही हम क्या करते हैं, इसका नामकरण करते हैं, ठीक है ना। अब देखो यदि एन का मान मैं कह दूं एक है तो क्या करोगे, आपने बोला ये तो सर आपने हमें बताया ही नहीं। अब बता देते हैं, यदि एन का मान एक है तो आपका पूर्व लग्न क्या आएगा, यदि एन का मान एक है तो पूर्व लग्न आपका क्या रहेगा। पूर्व लगन का मैंने मतलब अभी आपको बताया है, हिंदी में जो उपसर्ग कार्य करता है अपने यहाँ पे पूर्व लगन कार्य करेगा। यदि कार्बन परमाणु की संख्या दो है तो क्या काम करेगा, तो यदि तीन है तो क्या आएगा, यदि चार है तो क्या आएगा, पांच है तो क्या आएगा, छह है, सात है, आठ, नौ, इधर लिख देंगे बाद में, है ना।
और दस तक याद करना होता है अपने को बेसिकली, ग्यारह बारह भी होता है, आगे भी होते हैं, लेकिन अपने को याद नहीं करना होता, ठीक है ना। देखो, यदि कार्बन परमाणु की संख्या एक है तो पूर्व लगन उसका क्या आ रहा होगा, तो वो आएगा। वैसे तो आपको आता भी होगा, लेकिन मैं यहाँ की टॉपिक पूरा कर रहा हूँ, कुछ विद्यार्थियों को नहीं आता है तो वो थोड़ा सा देख लें। वैसे हालांकि ये चीजें अपनी पढ़ी हुई होती हैं तो अपने को इन चीजों का पता होता भी है। एक है तो मेथ आएगा, दो है तो एथ आएगा, फिर आएगा प्रो, फिर आएगा ब्यूट, फिर आएगा पेंट, सिक्स है तो हेक्स, सेवन है तो हेप्ट, फिर आएगा आपका ऑक्ट, नौ है तो नॉन, और यदि आपका सी का मान दस है तो नॉन, और दस आ गया तो डेक। आगे भी होते हैं, यदि मान लो ग्यारह लिखा हुआ है तो वो होता है आपको अनडेकेन, बारह है तो वो होता है आपका डोडेकेन। आगे पढ़ने में कोई फायदा नहीं है, आपके मेन जो काम आएंगी वो यहां तक ही काम आएंगी, यहां से ही कोई ना कोई क्वेश्चन आपके आ जाएगा। आप इसको ऐसे याद कर लें, meth eth prop but pent hex hept oct non dec, पांच छह बोलेंगे याद हो जाएगा। जैसे meth eth prop but pent hex hept oct non dec, meth eth prop but pent hex hept oct non dec, तीन चार बोलेंगे याद हो जाएगा। अब इनके अंदर मैं आप क्या ही समझाऊं आपको कि याद, याद करना ही पड़ेगा, कोई इलाज नहीं है इसका, ठीक है ना। तो आप एक दो बार बोलेंगे ना तो ये याद हो जाएगा आराम से, इतना भी कठिन नहीं है। ओके, अब ये सारी चीज आप एक तरफ लिख लेना अपनी कॉपी के अंदर। आइए अपन लोग एल्केन श्रेणी स्टार्ट करते हैं। दो चीजें आपके समझ में आ गई, पूर्व लगन जो होंगे वो कार्बन परमाणु की संख्या के ऊपर आधारित होंगे, और आपका अनुलग्न जो होगा वो आपका श्रेणी के ऊपर आधारित होगा। कई बार लैंग्वेज के अंदर क्वेश्चन आ जाता है कि जब आप क्या करते हैं, जब आप पूर्व लग्न काम में लेते हैं तो किसके अकॉर्डिंग काम में लेते हैं, वहां पे ऑप्शन दे देगा एल्केन श्रेणी के अकॉर्डिंग, एल्काइन श्रेणी के अकॉर्डिंग, कार्बन परमाणु की संख्या के अकॉर्डिंग और एल्काइन श्रेणी के अकॉर्डिंग। तो माथा घूम जाता है कि यार ये तो सर ने बताया नहीं, लैंग्वेज के अंदर क्वेश्चन बना के नहीं पूछा। पूर्व लग्न जो होते हैं वो कार्बन परमाणु की संख्या के ऊपर आधारित होते हैं, अनुलग्न जो होते हैं वो श्रेणियों के ऊपर आधारित होते हैं। दो चीजें क्लियर हो गई। आप लैंग्वेज में ही उलझेंगे इतना मेरे को पता है, आपको चीजें आती हैं, लेकिन आप लैंग्वेज में न उलझें इसके लिए क्या करना है वो चीज मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूं। ओके, तो इतनी चीज यदि समझ में आ रही हो तो आप बताएं ताकि मैं आगे चलूं। आगे चले, देखो पहली अपनी श्रेणी है एल्केन श्रेणी। मैंने वैसे लिख दिया था, चलो फिर से लिख देता हूं। फिर से लिखने का रीजन आप जानते होंगे, क्योंकि हम अब लोग श्रेणी को काम में लेने वाले हैं। देखो C N H two N plus two, formula सबसे पहले लिख लें ताकि थोड़ा इजी हो जाए अपने लिए। आपके मन में आया कि सर आप मेरे को ये बताओ कि आप जो C H four C H four कर रहे थे उसके अंदर कार्बन परमाणु की संख्या एक थी, कार्बन परमाणु की संख्या एक थी। आप मेरे को एल्केन श्रेणी का सूत्र बताओ, बता देंगे कौन सी बड़ी बात है यार। अब आपको करना क्या है, ये जो एक है ना, एक, इस एक को पकड़ना है, एक को पकड़ के रखना है आपको इस एन की जगह। कहां पे रखना है आपको इस एक को? इस एन की जगह रखना है। एन आपको जहां दिखाई दे वहां पे आपको वो चीज रखनी है जो इस सी के आगे लिखी हुई होती है। कार्बन परमाणुओं की संख्या, आपको नंबर पे फोकस करना है। नंबर को फोकस इसलिए करना है क्योंकि आपको श्रेणी के अंदर इस एन की जगह रखना है, बाकी आपको छेड़छाड़ नहीं करनी है। छेड़छाड़ के देवता अपने इल्लो जी हैं, वो अलग डिपार्टमेंट है, छेड़छाड़ को छोड़िए आप। तो सी को काम में लेना है अपने को, एक की संख्या जो है वो अपनी एल्केन श्रेणी के लिए पढ़ रहे हैं, तो अभी आप यहां पे लाओ सी एन की जगह एक, फिर है एच, तो एच का एच, अपने को कोई छेड़खानी नहीं करनी है। फिर आए आगे दो है तो दो, फिर और आगे गई, आगे एन आ गया, एन की जगह तो वहां पे अपने को बताइए बीच में कोई निशान नहीं है, दो और एन के बीच में यदि कोई निशान नहीं है इसका मतलब यह है कि उनके बीच में गुणा का निशान है। कोई निशान नहीं है मतलब कोई ना कोई क्या चल रहा है, चक्कर चल रहा है, तो गुणा का निशान है। ओके, तो दो गुणा एक, फिर आगे किसका चिन्ह है, प्लस, आगे क्या है, दो, कर दो सोल्व। सी एक लिखो ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता। फिर आगे है एच, एच दो गुणा एक, बोर्ड मास का नियम यहां भी लगेगा, तो पहले गुणा होगा फिर योग, योग होगा, दो गुणा एक तो दो, प्लस प्लस दो तो दो, दो और दो चार, क्या आया सी एच फोर, निकाल दिया ना, देखो होशियार हो गए अपन लोग, तो सी एच फोर अपन लोग निकाल दिया, सी एच फोर निकाल दिया। अब बोले नाम तो बताओ, कब से नामकरण नामकरण चिल्ला रहे हो, नाम बता देंगे यार, कौन सी बड़ी बात है। सी यदि एक है, सी यदि एक है, पूर्व लगन क्या आएगा? आपको दो चीजें देखनी है, क्या क्या देखनी है आपको, एक देखना है इसका पूर्व लगन, आगे अपने को टाइम नहीं लगेगा, एक बार के लिए आपको थोड़ा बता रहा हूं इसलिए लग रहा है। एक मैं लिखूंगा यहां पे अनुलग्न, और दोनों को जोड़ दो और इसका क्या हो जाएगा, नाम अपना कंप्लीट हो जाएगा। सी एच फोर पूर्व लगन क्या आएगा, तो कार्बन की संख्या यदि एक हो, कार्बन की संख्या यदि एक हो, पूर्व लगन क्या आएगा, मेथ आएगा। आगे चलो, पूर्व लगन क्या आएगा, मेथ, तो आप यहां पे लिखेंगे मेथ।
श्रेणी कौन सी काम में ले रहे हो, क्यों? अनुलग्न लिखना है अपने को, बीच में किसका चिन्ह, प्लस का। अनुलग्न कौन सी श्रेणी का, एल्केन श्रेणी का। एल्केन बोल के देखो लास्ट में किसकी ध्वनि आ रही है, एन की ध्वनि आ रही है। मैथ में आप क्या जोड़ देंगे, एन जोड़ देंगे, meth plus ane, methane, methane, methane. तो आपका क्या हो जाएगा ये नाम, अरे पल्ले पड़ा या नहीं पड़ा, समझ में आ गयो के? मैंने उम्मीद है कि थारे सारा समझ में आ गयो होसी। अब आप आगे चला, ठीक है। आगे थे मैंने एक उदाहरण और बता दो। मैं अब की बार कार्बन की संख्या ले रहा हूं चार ले लो, थोड़ा समझ में आ जाएगा आपने। अच्छा संरचना कौन बताएगी थाने, संरचना थाने यही बता दे, कोई बात नहीं। मैं अब सीधो लिख रहा हूं, तवड़ा तवड़ा समझता जाओ। C N H two N plus two formula है अपना, एन की जगह अपने को चार रखना है, तो सी फोर एच दो गुणा चार प्लस में दो, चार क्यों लिया है, क्योंकि सी की एन की संख्या चार है, तो सी फोर दो चार दूने आठ, आठ और दो दस, डायरेक्ट लिख दूं सी फोर एच टेन। आपके मन में दो डाउट रहे हैं, एक तो एकल बॉन्ड वाला रहा है और एक संरचना वाला रहा है, बता देंगे कोई बात नहीं। सी फोर है भैया यहाँ पे है ना, ये चार है, ठीक। अब देखो नाम लिखो तो नाम लिखेंगे सी चार है, चार है तो मेथ एथ प्रोप ब्यूट, तो ये ब्यूटीफुल आदमी जो है ये आएगा। तो सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, इसका अनुलग्न लिखेंगे, सॉरी पूर्वलग्न लिखेंगे, ब्यूट। श्रेणी कौन सी है, एल्केन है तो एन लगाएंगे आगे, but ane, butane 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 butane. Okay चलें आगे, ये आपका नाम हो गया। अब साहब मैं आपको इसकी प्यारी सी एक संरचना बता देता हूं, उसके बाद अपन लोग इसके ऊपर कोई चर्चा नहीं करेंगे, क्योंकि मैं आपको दो तीन उदाहरण पूछूंगा, आप अपनी कॉपी में करके देखना, आपको आराम से क्लियर हो जाएगा। देखो सी फोर है, मैंने एक चीज बोली थी सिंगल बॉन्ड आएगा, किन किन के बीच में आएगा, तो कार्बन और कार्बन के मध्य जो बंध रहेगा वो हमेशा सिंगल बॉन्ड रहेगा। कौन सी श्रेणी में रहेगा, एल्केन श्रेणी में रहेगा। तो सी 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 सी, चार सी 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 सी, चार सी है, सी कितनी है, चार है, लिख रखी है चार, ये रही। एच कितने हैं, टेन है। कुछ नहीं करना आपको, जो अपन लोगों ने सीएफसी में पढ़ा था संयोजकता पूरी करनी है भैया अपने को। मैंने बोला था आपको बहुत काम आएंगी ये संयोजकता। संयोजकता देखो हर जगह पे काम आ रही है, देखो संयोजकता है, संयोगिता नहीं है ये।
होगी पूरी? देखो कैसे, इस कार्बन की संयोजकता एक दो तीन और चार, आगे वाले की एक दो तीन और चार, आगे वाले की एक दो तीन चार, आगे वाले की एक दो तीन, ये बीच वाली जो है वो दोनों तरफ काउंट होती है, आपको पता भी है, अपने को ज्यादा नहीं उलझना है, ये बॉन्ड कैसे बने, इलेक्ट्रॉनों के बन, मिलने से बने नहीं बने, अपने को इतना करना है कि यार ये बॉन्ड है, ये इसमें भी काउंट होगा, ये इसमें भी काउंट होगा, ज्यादा अपने को इन चीजों में उलझने की आवश्यकता है नहीं, मेरे को ऐसा ही लगता है, ठीक है ना। देखो अपने को एच कितने जोड़ने, दस जोड़ने हैं, जोड़ के देखो तो जुड़ रहे हैं नहीं जुड़ रहे हैं, ऐसे लिख दिए हमने, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ रे दस। अरे यार क्या बात करते हो, कर दी ना, बन गए। तो ये अपने पास किसकी संरचना बन गई, तो आप बड़े ही प्यार से बताएंगे कि सर ये जो ब्यूटीफुल आदमी है जिसका नाम है ब्यूटेन, ये तो इसकी संरचना है। वो देखते ये लगना चाहिए कि यार ये है ब्यूटेन, देखते क्या होना चाहिए, आपको लगना चाहिए कि यार ये क्या है, ये तो अपना ब्यूटेन है, तो हमने बड़े प्यार से लिखा था बोर्ड पे, वही तो है। तो आपको देखते ये क्या हो जाएगा, याद आ जाएगा। तो ये संरचना आपको समझ में आई नहीं आई, आप मेरे को बताएं ताकि अपन लोग आगे चलें। अब देखो दो उदाहरण मैंने आपको बता दिए, आपको क्या करना है, आपको ये करना है प्यारे साथियों, आपको अपनी कॉपी के अंदर जो भी उदाहरण बच गए हैं, जैसे आप एक तो ले लेंगे सी सिक्स ले लेना, आप ले लेना सी थ्री ले लेना, आप एक सी टू ले लेना, इन दोनों तीनों को आप लिखेंगे। इन दोनों तीनों के बारे में क्या लिखेंगे, इसका नाम लिखेंगे, इसका नाम लिखेंगे, इसका नाम लिखेंगे, नाम लिखेंगे पूरा का पूरा। नाम लिखने के बाद आप इसकी संरचना बनाएंगे। आपको इतना ही काम करना है, ज्यादा आपको उलझना नहीं है, ठीक है प्यारे साथियों। तो ये श्रेणी आपके समझ में आई या नहीं आई, आप मेरे को बताएं। आगे चलें, आगे चलते हैं। देखो अगली श्रेणी है अपनी एल्कीन श्रेणी, ठीक है। एल्कीन श्रेणी की चर्चा और कर लेते हैं। क्लास अगर बड़ी होती है तो बाद में अपन लोग दो पे चर्चा ही रोक देंगे, एल्कीन श्रेणी की ओर बात कर लेते हैं। यार अब देखो एक श्रेणी आपके समझ में आ गई ना, तो इसमें ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। आप एल्कीन श्रेणी मोटा मोटी बता दूं मैं आपको, तो आप जैसे सीक्वेंस वाइज वैसे भी चल ही रहे हैं, तो देखो इस श्रेणी का मैंने बताया था कि आपको प्रत्येक श्रेणी का एक अन्य नाम होगा, तो इस श्रेणी का अन्य नाम होता है प्यारे साथियों ओलिफिन्स। ओलिफिन्स का मतलब होता है तेलीय पदार्थ। फिर कैसी है, तो आप बताएंगे कि ये तो असंतृप्त है, सबसे पहले तो देखा था। फिर मैं आपसे पूछूं बंद कैसा बनेगा, तो सिंगल तो उसमें बना दिया, इसमें बंद कौन सा बनेगा, तो आप बताएंगे द्विबंध, डबल बॉन्ड।
कैसा बॉन्ड बनेगा? डबल बॉन्ड बनेगा। और क्या रह गया इसमें? और अन्य नाम हो गया, संतृप्त हो गया, द्विबंध हो गया। फिर फॉर्मूला बचा है, सूत्र बता दो। तो वहां पे क्या लिख रहे थे? C N H two N, आगे दो जोड़ रहे थे, इसमें आपको कुछ नहीं करना, इतना ही है बस। C N H two N है, इतना ही है। अब देखो नामकरण कर दोगे ना, अनुलग्न और रह गया ना, हाँ तो अनुलग्न और लिख लो। वैसे भी इन चीजों को रट्टा नहीं मारना है आपको, अनुलग्न तो ऐसे ही समझ में आ जाएगा। अनुलग्न जो होता है वो क्या होता है? अनुलग्न होगा अपना, इसका नाम बोल के देखो आप, इसका नाम आपका एल्कीन है, तो लास्ट में इन की ध्वनि आ रही है, तो इसका अनुलग्न जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका? इन हो जाएगा। यहां तक बताओ समझ में आया नहीं आया? आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें ताकि अपन लोग आगे चलें। देखो अब अपन लोग क्या करते हैं, मैं आपको बोल दूं कि सी बराबर आप एक लेकर के देखें। अब आप सी बराबर एक लेकर के देखेंगे तो आपके हिसाब से पूर्व लगन क्या आना चाहिए, तो आप बोलेंगे मैथ आना चाहिए। अभी अभी आपने देखा कि अनुलग्न मैंने आपको बताया है वो क्या आना चाहिए, तो आप बताएंगे कि ईन आना चाहिए। नाम क्या बनना चाहिए, तो आप बताएंगे मेथीन बनना चाहिए। देखते हैं कि मेथीन बनता है या नहीं बनता है। फॉर्मूला होता है इसका C N H two N. N का मान आप एक रखे देखिए, एन का मान यदि आप एक रखते हैं तो दो गुणा एक क्या बन जाएगा, ये सी एच टू बन जाएगा, बनेगा सी एच टू। यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। फिर देखो मैंने एक चीज बताई थी कि इसके अंदर डबल बॉन्ड आएगा, डबल बॉन्ड आएगा, वो डबल बॉन्ड किन किन के बीच में आएगा, तो डबल बॉन्ड तो सर कार्बन और कार्बन के बीच में आएगा। इसका मतलब कितने कार्बन चाहिए, आप बोलेंगे दो कार्बन चाहिए। दो हैं क्या आपके पास? आप बोले नहीं है तो गड़बड़ हो गई, आपके पास तो एक ही कार्बन है, एक कार्बन है, इसका मतलब मेथीन का बनना संभव नहीं है, मेथीन का बनना संभव नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसके अंदर दो कार्बन नहीं है। दो कार्बन नहीं है तो क्या नहीं बनेगा? डबल बॉन्ड नहीं बनेगा। डबल बॉन्ड नहीं बनेगा तो मेथीन भी नहीं बनेगा। तो कई बार एग्जामिनर ऐसा भी पूछ लेता है कि क्या मेथीन का फॉर्मूला बताओ, या मेथीन बनेगा ही नहीं, काय का फॉर्मूला। तो ठीक है ना, थोड़ा सा याद रख लेना ये जो चीज है वो आपके एग्जाम की दृष्टि से कई बार हम उलझ जाते हैं इन चीजों में, अपने को पता नहीं होता, तो वो ऐसे नहीं बनता है, पूरा मैंने आपको बता दिया। उससे थोड़ा आगे चलते हैं। देखो आप दो पे आओ, सी की संख्या आप दो ले लो, ये बनेगा? हाँ बिल्कुल बनेगा, क्योंकि इसमें डबल बॉन्ड बन रहा है। देखो C N H two N, formula अपना यही है, आप इसके अंदर लिख लें। सी एन की जगह आपको दो रखना है तो एन की जगह दो रख लो, एच दो दूने चार, ये आपके पास आ गया इसका फॉर्मूला कि सी टू एच फोर बनेगा। सी टू एच फोर बनेगा तो उसका जो आ, नामकरण होगा, उसकी जो संरचना होगी वो किस प्रकार से रहेगी वो देखें आप।
नाम क्या लिखेंगे? तो सी दो है तो मैथ और एथ पे आएगा, एथ लिख लेंगे। तो वो श्रेणी आपकी याद हो ही गई होगी, मैथ एथ प्रो ब्यूट वाली। दो है तो एथ आएगा। फिर अनुलगन देख लो, सॉरी हाँ अनुलगन देखना है, दो पे क्या आएगा, सॉरी श्रेणी कौन सी ले रखी है, एल्कीन है, एल्कीन में ईन आएगा, तो एथ प्लस ईन क्या बन गया आपका, एथीन बन गया। क्या बन गया, एथीन बन गया। एथीन जो है, अब आपको इसकी क्या बतानी है, संरचना बतानी है, तो आप संरचना बताएंगे। कैसे बताएंगे, कार्बन की संख्या दो है, कार्बन कार्बन के बीच में जो बॉन्ड बनेगा वो कैसा बनेगा, डबल बॉन्ड बनेगा। कैसा बॉन्ड बनेगा, डबल बनेगा। संयोजकता कंप्लीट को दो तो पूरी है तो दो खाली है, इसकी पूरी करो दो पूरी है तो दो खाली है, कहीं भी लिख लो, ऊपर लिख लो, नीचे लिख लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब देखो इसमें जो होगा वो क्या होगा, एच चार है तो चार एच आप और जोड़ दो, एक, देखो पूरी हो रही या नहीं हो रही, दो तीन और चार, हो गई पूरी संरचना ही बन गई। तो इसका मतलब एथीन का बनना संभव है, ये इसकी संरचना हो जाएगी, ठीक है ना। डबल बॉन्ड जो होते हैं, जैसे मैंने यहां पे लिखा ना ये डबल बॉन्ड, इसमें एक बॉन्ड जो होता है वो आपका होता है सिग्मा बंध। थोड़ा सा मैं आपको और बता देता हूं इसके बारे में। ये होता है आपका सिग्मा बंध। एक जो बंध होता है ना वो होता है आपका पाई बंध, ठीक है ना। तो सिग्मा बॉन्ड कितने, एक, पाई बॉन्ड कितने, तो एक। आगे जो एसिटिलीन वाली श्रेणी आएगी, यानी आपकी जो एल्काइन श्रेणी आएगी, उसके अंदर भी इस प्रकार की चर्चा हम कर लेंगे, ठीक है ना। तो एक आपकी सिग्मा बंध होता है, एक इसमें आपका क्या होता है, पाई बंध होता है। और वैसे एल्केन श्रेणी की मैं यदि बात करूं पिछले वाली की, तो उसमें आपका सिर्फ और सिर्फ कौन सा बॉन्ड होता है, सिग्मा बॉन्ड होता है, पाई बॉन्ड, पाई बॉन्ड नहीं होता है, ठीक है ना। ये वो अतिव्यापन से बनते हैं, वो एस कक्षीय पी कक्षीय अतिव्यापन से, अपने को इतना नहीं उलझना है भाई, अपने को इतना कोई ये नहीं है कि हम लोग बीएससी कर रहे हैं, ग्यारहवीं बारहवीं का पोर्शन नहीं पढ़ रहे हैं यहाँ पे, वो सारा वो पार्ट हो जाता है। अपने ऐसा क्वेश्चन बेसिकली आता भी नहीं है, लेकिन मोस्टली यदि हद से हद अगर अगला अगला आपका जाएगा भी उसके अंदर, तो यही पूछ लेगा इसके अंदर कितने सिग्मा कितने पाई बॉन्ड है। सिंगल बॉन्ड दिखाई दे सिग्मा बॉन्ड, डबल बॉन्ड तो एक सिग्मा और एक पाई, ठीक है। हलवा है, कोई ज्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है, आप आराम से इसको कवर करते जाएं। दो हो गया, नाम बता दिया, बॉन्ड भी बता दिया। अब देखो इसका स्क्रीनशॉट ले लो भी लेना चाहो तो। देखो वापस आओ, अब आपको क्या करना है, दो वाला तो मैंने बता दिया, आपको दो तीन उदाहरण और ले लेना, ले लेना आप, जैसे पेंटीन निकाल लेना, हेक्सीन निकाल लेना, ठीक है ना, तो आप उसका फॉर्मूला वो लिख लेना। कोई चीज़ समझ में नहीं आए कमेंट में लिख देना, मैं अगली क्लास जैसी होगी ना उसमें सबसे पहले आते ही आपको वही चीज़ कवर करवा दूंगा जो आपको समझ में नहीं आती है। ओके, फिर आपकी तीसरी श्रेणी रह गई आपकी एल्काइन श्रेणी। तो वही बातें जो उसमें थी इसमें कुछ अलग थोड़ी ना होंगी। इस श्रेणी को आपको पता ही है कैसी होती है, तो आप बताएंगे असं-, असंतृप्त होती है। तो ये भी एकदम बेचारी भूखी है, भूख लगी हुई रहती है इसको। बंद कौन सा बनेगा, पहले में एक है, इसमें दो हैं, उसमें दो थे और इसमें, इसमें बोला यार मेरा लास्ट लास्ट में नंबर आया तो तीन तो दो कम से कम, बड़ा नाम ही बड़ा है देखो ऐसे एल्काइन, चलो ठीक है दे दो रे कोई बात नहीं। तो तीन बॉन्ड बनेंगे इसमें, कितने बॉन्ड बनेंगे इसमें, तीन। इसमें एक जो रहेगा, अब कई लोग तो ये बोलते हैं सिर्फ बीच वाला होता है, इतना मत उलझो उसमें, आप इतना याद रख लो कि इसमें एक जो होता है ना वो तो होता है सिग्मा, ठीक है। दो कैसे होते हैं, ये वाला मान लो, चलो ये मान लो, ठीक है ना, बाहर वाले मान लो, अंदर वाले मान लो, लेकिन आप इतना याद रखें सिग्मा बंडों, बंधों की संख्या होती है, सिग्मा बंधों की संख्या होती है एक बंध, और पाई बंधों की संख्या होती है दो। तो पाई बंध इसमें कितने पाए जाते हैं आपके, दो पाए जाते हैं, ठीक है। नॉर्मल सा आप याद रखें, हालांकि इतने क्वेश्चन नहीं आते हैं डीपली, लेकिन फिर भी पूछ ले तो सामान्य जानकारी के लिए आप इतना याद रखें कि इसमें एक सिग्मा बॉन्ड होता है और दो पाई बॉन्ड होते हैं, कौन सा बीच वाला ये वो, इतना आप भी आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है ना। तो सीधा याद रखें कि बंध कितने बनेंगे, कि तीन बॉन्ड, तीन बंध बनेंगे, ठीक है ना। फिर आप ये याद रखें कि इसका अनुलग्न क्या होता है, क्योंकि श्रेणी हम, श्रेणी के अकॉर्डिंग हम एक जो चीज निकालते हैं वो अनुलग्न ही तो निकालते हैं। तो इसका जो अनुलग्न होता है वो होता है आपका आइन। आइन कहां से आया, आप नाम बोल के देखें, एल्काइन, एल्काइन, आइन, तो आइन इसका क्या हो जाएगा, अनुलग्न हो जाएगा। फिर बच गया वही सूत्र बच गया अपना, सूत्र होता है इसका C N H two N. अब इतना तो आपको याद हो ही गया होगा, एल्केन में दो जोड़ रहे थे, एल्कीन में ना कुछ जोड़ रहे थे ना कुछ घटा रहे थे, इसमें आप क्या करेंगे, दो घटा देंगे, सिंपल है। पहले में दो जोड़े, दूसरी में कुछ नहीं, लास्ट में दो माइनस, समझ में आ गया। फिर अन्य नाम, अन्य नाम क्या होता है इसका, अन्य नाम आप बता देंगे एसिटिलीन।
एसिटिलीन इस श्रेणी का एक अन्य नाम होता है। तो बेसिकली इसमें पांच छह बातें हैं जो प्रत्येक श्रेणी की कॉमन है, जैसे संतृप्त है कि असंतृप्त है, अनुलग्न, सूत्र, अन्य नाम और बंधों की संख्या कौन कौन सी। तो इसके ऊपर भी देख लेते हैं। तो आप मेरे को बताएं क्या मेथाइन बनेगी? तो आप बोलेंगे नहीं बनेगी। क्यों नहीं बनेगी? कार्बन की संख्या एक है, एक है तो ट्रिपल बॉन्ड कहाँ लगाएंगे? नहीं लगा पाएंगे। तो मैं पूछ लूं एथाइन बनेगी? आप बोलेंगे बना के देख लेते हैं यार, क्या पता बन जाए। चलो बना के देख लेते हैं। तो C N H two N minus two, N का मान कितना? तो दो लिया है मैंने, एन का मान दो रख के देखो रे, तो सी दो एच, तो दो गुणा दो माइनस दो क्या आएगा? सी दो, दो दूनी चार, चार मुंह हो गया दो, सी टू एच टू लागा बन जाएगी। सी ट्रिपल बॉन्ड सी, क्यों? एल्काइन श्रेणी है, समझ में आ रहा है ना? दो कार्बन है, दो ही तो लेने पड़ेंगे, ट्रिपल बॉन्ड आएगा, क्यों? श्रेणी कौन सी है? एल्काइन है। संयोजकता पूरी करो, तीन तो हो रखी है पूरी, एक बच गई खाली, एक एक और पूरी कर दी। ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। एच कितने जोड़ने हैं? दो जोड़ने, कहां जोड़ेंगे? एक यहां जोड़ दो, एक यहां जोड़ दो। बताओ बना कि नहीं बना? आप बोले बन गया। नाम क्या है इसका? तो कार्बन की संख्या दो, मेथ एथ, एथ। अनुलगन क्या है? आइन, एथाइन, एथाइन, एथाइन। ठीक है, संध्या समझ में आ रही है ना आपके? हिंदी के आप बड़े जिज्ञासु छात्र हैं, आप होनहार छात्र हैं हिंदी के, समझ में तो आ रहे आ ही रहा होगा। आप इसी के अकॉर्डिंग आगे की जो संरचनाएं हैं, जैसे एथाइन है, एथाइन की तो मैंने बता दी, जैसे प्रोपाइन है, ब्यूटाइन है, पेंटाइन है, हेक्साइन है, वो सारी चीजें आप एक बार अपने हाथ से करके देख लें, रफ कॉपी में करके देख लें, रट्टा मारने की कहीं भी आवश्यकता नहीं है आपको यदि चीजें समझ में आई हैं तो। अब साथियों मैं आपको इसका एक सार दे देता हूं, एक जगह मैं आपको लिख देता हूं ताकि आपको वो एक पढ़ लेना, लास्ट में दो मिनट का मंत्र है वो पढ़ लेना, आपका बेड़ा पार हो जाएगा। मंत्र क्या है सुनो, मंत्र है आपका एल्केन। आप लोग यार कैसा पंडित है, पता नहीं क्या क्या मंत्र बता रहा है। देखो श्रेणियां हमने लिखी थी एल्केन, ठीक बात। दूसरी श्रेणी हमने लिखी थी एल्कीन, ठीक बात। तीसरी श्रेणी हमने लिखी थी एल्काइन, आप बोलेंगे चौथी बात। ठीक है, तीन श्रेणियां हैं अपने पास, बड़ी ही प्यारी श्रेणियां हैं तीनों की तीनों। अटकर एक लीक काट दूंगा, पहले मास्टर का तो लीक काट दो, काट दियो लीक, ठीक है। अब दो तीन लीकियां काट लो, लीक का मतलब रेखा है, हाँ लीक खींच लो, खींच लीक के नीचे डब्बा ने बंद कर दो। देखो लीक बांकी नहीं हो जा, हाँ मार आ तो उसका कोई बात नहीं, थाली नहीं हो जा, ठीक है। अब देखो अपने को क्या करना है, अपने को कुछ चीजें यहाँ पे लिखनी है। क्या लिखनी है चीजें, देखो सबसे पहले आप जो चीज लिखेंगे वो क्या लिखेंगे, मैं आपको बोल दूं कि आप इसका सबसे पहले पहले तो आप सूत्र की जान काट दो, क्या सूत्र होगा वो देख लो। तो यहाँ पे सूत्र क्या होगा, C N H two N plus में टू, बताया हुआ है, फटाफट देख लो। इसका होता है C N H two N और इसका होता है C N H two N minus two. फिर आप दूसरी चीज क्या देखेंगे, दूसरी चीज आप देखेंगे बंध। तो आप यहां पे बताएंगे एकल बंध यानी सिंगल बॉन्ड बताएंगे, आप यहां पे बताएंगे द्विबंध, और यहां पे आप बताएंगे त्रिबंध। अपने ज्ञान के लिए लिखना चाहो तो वो लिख लेना साइड में, क्या लिख लेंगे कि इस प्रकार से बनेगा, इसमें से एक तो रहेगा आपका सिग्मा बॉन्ड और नीचे वाले दो क्या रहेंगे आपके पाई बॉन्ड रहेंगे, ठीक है। इसमें भी लिख लो, इसमें आपका क्या बिगड़ा, डबल बॉन्ड बनेगा, एक तो होगा आपका सिग्मा और आपका दूसरा जो होगा वो होगा आपका पाई बॉन्ड, ठीक है। वहां पे भी चेंज करूं क्या, ठीक है, ये आपका हो जाएगा पाई बॉन्ड, ठीक है ना, पाई बॉन्ड हो जाएंगे दो आपके, ओके। अब वही काम अपना, तो खींच दो रेखा, खींच दी। तीसरी चीज पे आओ, क्या लिख रहे थे हम, दो चीजें हो गई अपनी। अब लिख दो अनुलग्न, इसका क्या होता है एन, एल्कीन का हो जाएगा ईन, इसका हो जाएगा आपका आइन, ठीक है। फिर से लाइन खींच दो, आगे चलो, फिर क्या लिखना है आपने को, अन्य नाम या उपनाम बोल दो, चाहे आप अन्य नाम बोल दो। अन्य नाम क्या होता है इसका, तो इस एल्केन का होता है पैराफिन, बताया था। एल्किन का होता है ओलिफिन, ओलिफिन बोल दो, ओलिफिन्स बोल दो, ओ है ये, ठीक है ना, ये आपका ओ है। और इसका होता है आपका एसिटिलीन। तीनों श्रेणियों के अपने अपने एक एक अन्य नाम है, ठीक है। यहां तक क्लियर है? देखो आगे चलते हैं, और क्या रह गया अपना, हाँ वो हाइड्रोकार्बन का प्रकार देख लो। हाइड्रोकार्बन का प्रकार कौन सा हाइड्रोकार्बन है, तो आप इसमें क्या लिखेंगे, संतृप्त है, क्या है ये, और आप क्या लिखेंगे यहाँ पे, असंतृप्त है, संतृप्त, और पता नहीं क्या हो रखा है। और यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, ये भी असंतृप्त आपका, ठीक है। तो ये सारणी आपके समझ में आ गई। आप इसका बड़ा ही प्यारा सा स्क्रीनशॉट ले लें, इतनी अच्छी तो शायद नहीं बनी होगी, लेकिन फिर भी आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आप अपनी कॉपी में लिख पाएँ इस चीज़ को। आप एक जगह लिख दें, कुछ नहीं करना, यहाँ पे चीज़ों को अप्लाई करना है और एक तरफ वो लिख लेना सारणी जो मेथड प्रोब्यूट वाली थी वो लिख लेना। ओके साथियों, तो प्यारे साथियों आज की क्लास आपको कैसी लगी? अपना जो हाइड्रोकार्बन वाला चैप्टर था वो अपना कंप्लीट हो चुका है। इसी के साथ अपन लोग नेक्स्ट क्लास के अंदर जरूर मिलेंगे, जल्दी ही मिलेंगे। तब तक आप अपनी तैयारी में मस्त रहें, ठीक है। हाँ स्क्रीनशॉट ले लिया होगा ना इसका? हाँ देखो एक बार साइड में और हट जाता हूँ मैं, क्या पता लिया नहीं लिया हो, वीडियो पॉज करके ले लेना, ठीक है ना। रिकॉर्डेड क्लास है वैसे भी अपनी है, लाइव क्लास के अंदर थोड़ी टेक्निकल समस्या है, जल्दी ही आपकी लाइव क्लासें भी स्टार्ट हो जाएंगी, आप टेंशन नहीं लें।
और आपके लिए एक बड़ी ही शानदार सी testseries तैयार हो रही है, तो आप अपने टॉपिकों को कवर करते चलें। बहुत शानदार testseries आपके लिए तैयार हो रही है अभी भी, उसमें टाइम लगेगा थोड़ा, लेकिन आप टेंशन न लें। आपका जो मूल्यांकन है वो इस प्रकार से हो जाएगा कि आपको कहीं पर भी ऐसा नहीं लगेगा कि यार अपने को इसके अलावा और कुछ पढ़ने की जरूरत है। टेस्ट जो रहेंगे अपने कंप्लीट सिलेबस के ऊपर आधारित रहेंगे, प्रत्येक टॉपिक को कवर करते हुए एनसीईआरटी और आरबीएसई आधारित testseries आपको बहुत ही जल्दी मिलने वाली है, तो आप इंतज़ार करते रहें। जैसे ही वो बन के तैयार हो जाएगी वैसे ही आपको सूचित कर दिया जाएगा। आप घबराएं नहीं, आप अपनी तैयारी करते रहें, आराम से रहें, स्वस्थ रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। बहुत जल्दी मिलेंगे अगली क्लास के अंदर, तब तक अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखेंगे। ओके साथियों, जय हिंद, जय भारत, शुभ रात्रि। आज की।